हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Aj Medicines में। मैं हूं आपका दोस्त अजीत और आज मैं आप लोगों के सामने एक नए वीडियो के साथ फिर से हाजिर हूं। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को तीन बेस्ट cough syrup बताऊंगा। ये तीन best cough syrup अलग-अलग खांसी में यूज़ होती है। बलगम वाली खांसी में कौन सी सिरप यूज़ करनी है वो मैं आगे आपको बताऊंगा, और, अ, सूखी खांसी में कौन सी सिरप यूज़ करनी है, और अगर किसी को काफ़ी समय से खांसी है, बहुत पुरानी खांसी है, खुल खुल की खांसी होती रहती है, तो उसमें कौन सा cough syrup यूज़ करना है ये मैं आपको आगे बताऊंगा। बच्चों को ये दवा कैसे देनी है ये भी हम जानेंगे, और इस दवा को किन्हें नहीं लेना चाहिए ये भी हम जानेंगे। तो अगर आप इस चैनल पर नए हो तो वीडियो कर लो लाइक, चैनल को कर लो सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल जरूर करें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं मेडिसिन से रिलेटेड तो वो आप तक नोटिफिकेशन के द्वारा जल्द पहुंच जाए। तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सर्दी का मौसम आ चुका है और इन सर्दियों में बहुत ज़्यादा लोगों को खांसी की प्रॉब्लम देखी जाती है। हर तरह की खांसी की प्रॉब्लम इस समय पे देखी जाती है। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये जो तीन best cough syrup है, इनमें से पहली दवा के बारे में। जो पहली दवा है उसका नाम है Ambrodil plus syrup. Ambrodil plus syrup 100 M L की पैकिंग में आता है और इस 100 एम एल की पैकिंग का जो प्राइस है वो है नब्बे रुपये, यानी नाइन्टी रुपीज़ ओनली। कंपनी इसे बनाती है अरिस्टो फार्मास्यूटिकल्स और कॉम्पोजिशन इसके अंदर होता है, इसमें होता है एम्ब्रोक्सोल, इसमें होता है सूडोफेड्रिन और इसमें होता है क्लोरफेनिरामाइन। इन तीन दवाओं को मिलाकर इसे तैयार किया गया है और ये जो सिरप है ये बलगम वाली खांसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अगर किसी के फेफड़ों में बलगम हो गया है, सांस की नली में बलगम या फिर नाक में बहुत ज़्यादा बलगम हो गया है, तो ये जो है उसको धीरे-धीरे पतला करके निकाल देता है खांसी के थ्रू। उसके बाद खांसी पूरी तरीके से ठीक हो जाती है। अगर किसी को निमोनिया की प्रॉब्लम होती है तो उस कंडीशन में भी इस सिरप को रिकमेंड किया जाता है ताकि वो बलगम को पतला करके बाहर निकाल दे। इसे आप नोट डाउन जरूर कर लें या फिर आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हो। ये बहुत काम आने वाली दवाई है, इसे आप जरूर नोट डाउन करें। अब जो इसमें सेकंड दवा यूज होगी उसका नाम है जिडेक्स सिरप। जिडेक्स सिरप 100 एम एल की पैकिंग में आता है और इस 100 एम एल की पैकिंग का जो प्राइस है वो है एक सौ अट्ठावन रुपये, यानी one hundred fifty eight rupees only. Company इसे बनाती है डॉक्टर रेड्डी और कॉम्पोजिशन इसके अंदर होता है, इसमें होता है क्लोरफेनिरामाइन एंड डेक्स्ट्रोमेथ्रोफेन। इन दो दवाओं को मिलाकर इसे तैयार किया गया है और ये जो दवा है ये कैसी भी सूखी खांसी हो उसे ठीक करने के लिए सबसे अच्छी दवा मानी जाती है। सूखी खांसी के लिए आप आंख बंद करके इसे यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मैं आपको बता दूं, आप इसे भी नोट डाउन जरूर कर लें या फिर आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हो। मोस्ट इंपॉर्टेंट मेडिसिन है ये, हर कोई आपको इसके बारे में नहीं बताएगा।
अब जो इसमें थर्ड और सबसे इम्पोर्टेंट मेडिसिन है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। अगर किसी को बहुत ज़्यादा खांसी रहती है, चाहे वो सूखी खांसी हो चाहे गीली खांसी हो, काफ़ी समय से खुल खुल करते हो और बलगम भी ठीक से ना आता हो और बहुत ज़्यादा वो परेशान हो, इससे मुंह का टेस्ट बदल जाता हो, तो ऐसी कंडीशन में इस सिरप का इस्तेमाल करना है। इसका नाम है टॉसेक्स सिरप। टॉसेक्स सिरप 100 एम एल की पैकिंग में आता है और इस 100 एम एल की पैकिंग का जो प्राइस है वो है एक सौ अट्ठासी रुपये, यानी one hundred eighty eight rupees only. Company इसे बनाती है एबॉट हेल्थ केयर और कॉम्पोजिशन इसके अंदर होता है ट्राइपोलिडिन प्लस कोडिन फॉस्फेट। इन दो दवाओं को मिलाकर इसे तैयार किया गया है और ये जो दवा है आपको हर मेडिकल स्टोर पे मिल तो जाएगा, लेकिन इसके लिए आपको प्रिस्क्रिप्शन की ज़रूरत पड़ती है। तो आप कोशिश करिए अपने नज़दीकी डॉक्टर से ये दवा ज़रूर लिखवाने की, ताकि आप इसे खरीद सको और इससे आप अपनी खांसी को ठीक कर सको। ये जो सिरप है बहुत ही best syrup है, इसका भी आप स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए या फिर इसे नोट डाउन कर लीजिए। अब मैं आपको बताता हूँ इस सिरप को किन्हें नहीं लेना होता है। देखिए, जो महिला गर्भवती है उन्हें ये सिरप नहीं देना है, टॉसेक्स सिरप बिल्कुल भी नहीं देना है और 12 साल से कम उम्र के बच्चों को भी ये दवा नहीं देनी है। इस बात का आपको खास तौर पर ध्यान रखना है। बाकी वो दो सिरप आप दे सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि इन सिरप को लेना कैसे होता है। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ एम्ब्रोडील प्लस सिरप और जीडेक्स सिरप, इन दोनों का डोज सेम है, तो वो मैं आपको बताता हूँ। पाँच साल से बारह साल के बच्चों में ये तीन से चार एम एल देना होता है सुबह शाम के हिसाब से। अगर खांसी ज़्यादा है तो दिन में तीन बार भी दिया जा सकता है, यानी सुबह, दोपहर और रात। और तेरह प्लस लोगों को आप ये सिरप पाँच से दस एम एल सुबह, पाँच से दस एम एल शाम को दे सकते हो। खांसी अगर ज़्यादा है तो दिन में तीन बार भी दे सकते हो। अब मैं बात करूँ टॉसेक्स सिरप की, तो टॉसेक्स सिरप जो है वो बारह साल से कम उम्र के बच्चों के लिए तो है नहीं, तो ये देना है आपको तेरह साल से अठारह साल के बीच के लोगों को पाँच एम एल सुबह, पाँच एम एल शाम को खाना खाने के बाद। और जिनकी उम्र अठारह प्लस है उन लोगों को ये देना है सात एम एल से दस एम एल सुबह, सात एम एल से दस एम एल शाम को खाना खाने के बाद। ये तीनों सिरप जो है खाना खाने के बाद ही लेना है। और जैसे मैंने आपको बताया, जिस तरीके की प्रॉब्लम है उस तरीके में आप इसे यूज़ कर सकते हो, आपकी जो प्रॉब्लम है खांसी की वो ठीक हो जाएगी। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलूंगा एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, नमस्कार।